दिनांक 5 जुलाई 2020 का दिन deled 2018 BATCH के प्रशिक्षुओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी दिन आज से ठीक दो वर्ष पूर्व डीएलएड के प्रशिक्षु एक उज्जवल भविष्य की कामना के साथ डीएलएड में एडमिशन लिए थे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। समय से परीक्षा ना हो पाने की वजह से और सत्र लेट होने की वजह से लगातार deled 2018 BATCH के प्रशिक्षु निराशा के गर्त में जाते जा रहे हैं कि अब अगर भविष्य में कोई ऐसी भर्ती ना आ जाए जिससे वो वंचित हो जाए। इन सब के साथ ही आपको अपने अंदर कुछ पॉजिटिविटी जरूर रखनी चाहिए, क्योंकि अगर आप खुद से हार गए तो आपको इस निराशा से कोई भी बाहर नहीं निकाल सकता। 5 जुलाई 2020 को deled 2018 BATCH का प्रशिक्षण सैद्धांतिक रूप से कंप्लीट तो हो रहा है, लेकिन व्यवहारिक तौर पर अभी आपका प्रशिक्षण तब तक कंप्लीट नहीं माना जाएगा जब तक आपके फाइनल सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा पीएनपी के द्वारा नहीं कर दी जाती है। और सत्र लेट की बात जहां तक है तो आपका यह बैच कोई पहला बैच नहीं है जब सत्र लेट हो रहा है। आप देखेंगे कि deled 2017 BATCH और उसके पहले बीटीसी 2015 बैच और उसके पहले के बैच हमेशा से लेट होते रहे और इस समय आपके ऊपर कोरोना की डबल मार चल रही है। आप देखेंगे कि माननीय कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद से बीटीसी 2016 बैच का सत्र पूरी तरीके से शून्य कर दिया गया था ताकि सत्र को नियमित किया जा सके। तो ये पुरानी फितरत में रही है पीएनपी के कि एग्जाम हमेशा से ही उनके द्वारा लेट कराई जाती है, क्योंकि अगर deled 2018 BATCH की मैं बात करूं तो 5 जनवरी 2020 को इनका थर्ड सेमेस्टर का प्रशिक्षण कंप्लीट हुआ था, तो काफ़ी समय था कोरोना आने से पहले कि वह अगर इनकी सेमेस्टर परीक्षाएं कंडक्ट कराना चाहते थे तो करा सकते थे। लेकिन अब जो बीत चुका बीत चुका, उसको ना तो आप कुछ कर सकते हैं और ना ही पीएनपी उसको सुधार सकती है। तो अब आपको इन सबको देखते हुए निराशा की गर्त में नहीं जाना है, क्योंकि पहले की बैच भी लगातार लेट होते रहे हैं। आपको पॉजिटिव वे में लेकर के चलना है। साथ ही साथ इसमें अब डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव्स की खास जिम्मेदारी ये होगी कि वह शासन और पीएनपी के संपर्क में रहे, ताकि अगर प्राथमिक लेवल की कोई शिक्षक भर्ती आती है तो उसको थोड़ा विलंब किया जा सके, ताकि आपका बैच भी इसमें पूरी तरीके से सम्मिलित हो सके। हालांकि पीएनपी के द्वारा आश्वासन जरूर दिया गया था कि अब प्राथमिक शिक्षक भर्ती इस वर्ष नहीं आएगी और जब भी आएगी तो deled 2018 BATCH उसमें शामिल जरूर होगा। फिर भी आप सभी का दबाव बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि जैसा कि आप देख रहे होंगे कि जूनियर की वैकेंसीज के लिए लगातार शासन स्तर पर अधियाचन मांगे जा रहे हैं, तो हो सकता है कि यह भर्ती जल्द से जल्द आ सकती है। लेकिन प्राइमरी की शिक्षक भर्ती के लिए आपको विशेष फोकस करना होगा ताकि आप उससे वंचित ना रह जाएं।
और जिस समय आप अपना समय निराशा की गर्त में जा कर के बर्बाद कर रहे हैं, इस समय को आप यूटिलाइज कर सकते हैं, क्योंकि अगर प्राथमिक की शिक्षक भर्ती आती है तो आप कहीं उस समय समय की कमी की वजह से एक सीट ना गवा दें। तो आप लोग को पॉजिटिव रहना है, चाहे परिस्थितियाँ कुछ भी हों। deled 2018 batch आने वाली शिक्षक भर्ती में जरूर शामिल होगा और आपका एक सीट उसमें पक्का है। Career Bit की पूरी टीम आप सभी को आपके अग्रिम भविष्य के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं देती है। और आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।